दूस्तों, बहुंआने कहते हैं कि चार मामलों में पुर्षों से आगे होती है महीलें यानि कि इन चार चीजों की भूख महिलाओं में पुर्षों से ज़्यादा होती है ये चार चीजे ऐसी कौन सी है जिस मामले में महिलाए पुर्षों से पीछे नहीं है इसके बारे में जानने के लिए आप यह आज का वीडियो आखिर तक जरूर देखते रहें दोस्तों क्या आप अपने सरीर के गुपत रोगों से परशान हैं ये रतियोग आईरवेदी कौशदी आपके सरीर के सभी गुपत रोगों को दूर करके आपकी मरदाना ताकत को बढ़ाने का काम करेगी खरीदने के लिए दिये के कंपनी के नमबर पर आप अभी कोल करें दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप इस वीडियो को लाइक जुरूर करतें आप हमारे चैनल तोटल लग्यान पर नहीं हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूने दोस्तों अगर आप भगवान शिरीकर्षन के सच्चे भक्त हैं तो कोमेंट बॉक्स में जाईश शिरीकर्षन अवश्य लिख दें दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ते हैं और हम आपको भगवान शिरीकर्षन के अनुसार बताते हैं कि किन मामलों में महिलाएं पुर्षों से आगे होती हैं इसका जिकर चांग कैनी की हिंदू धर्म गरंथों में भी किया गया है कि महिलाएं कई ऐसे मामले हैं जिन में पुर्षों से आगे हैं सबसे पहले बात करते हैं बुद्धी मता की बुद्धी मता के मामले में आवरतें पुर्षों से चार गुना अधिक होती है यानि कि बुद्धी पुर्षों से महिलाओं में ज्यादा होती है भगवान श्रीकर्षन के अनुसार बुद्धी मता की बात की जाए तो महिलाएं पुर्षों को पीछे छोड़ देती है महिलाएं पुर्षों से ज्यादा समझदार और चतुर होती है वे अपनी सुजबूज से किसी भी समस्या से निपड सकती है वो हर परशानी का बिना ड़े सामना करने के काबिल होती है इसके बाद भगवान श्रीकर्शन कहती है कि महिलाओं में पूर्शों के मुकाबले साहस च्छैगुना होता है भगवान श्रीकर्शन ने अपने सरलोक में कहा है कि साहस महिलाओं में ज़्यादा होता है महिलाओं में सारे लिक बल चाहे पुर्शों के मुकाबले कम हो लेकिन साहस का मुकाबला पुर्श नहीं कर सकता वे अपने साहस से किसी भी परेशानी से लड़ सकती है भगवान शिरी कर्शन कहती है कि इस मामले में महिलाएं पुर्शों को पचाड देती है इसके बाद भगवान शिरी कर्शन ने हिंदू धर्म गरंथों के अनुसार कहा है कि कामुकता महिलाओं में पुर्शों से अधिक होती है कामुक्ता की बात आए तो कामुक्ता यानि की उतेजना महिलाओं में पुर्षों से ज़्यादा होते है वहीं लज्जा की बात की जाए तो लज्जा के मामले में भी महिलाओं पुर्षों से आगे है लज्जा महिलाओं को ज़्यादा आती है पुर्षों में लज्जा कम होती है और महिला लज्जा के मामले में पुर्षों से आगे है इसके बाद भगवान शिरीकर्षन कहती है कि महिलाओं को पुर्षों के मुकाबले दो गुना ज़्यादा भूख लगती है महिलाओं को अपनी सरीर को फिट रखने के लिए कैलोरी की अधिक आवशक्ता होती है जिसकी पूर्ती करने के लिए महिलाएं पूर्शों से अधिक भोजन करती है तो दोस्तो ये तो कुछ ऐसी चीजे थी जिसमें महिलाएं पूर्शों से आगे है वीडियो आपको कैसा लगा कॉमेंट बॉक्स में हमें जरूर लिखें और ऐसे ही ग्यान वर्धक वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल टोटल ग्यान को जरूर सब्सक्राइब करें